Welcome to our channel global cricket one M. आज का जो प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला जो होगा सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, उसमें केरला वर्सेज हिमाचल प्रदेश के बीच मैच होगा। इसमें देखा जाएगा तो जी ये मैच भी दिल्ली में है और दिल्ली में दोपहर के बीच में मैच होगा। ये सिर्फ बारह बजे से मैच स्टार्ट होगा। मीन्स कि दोपहर में दिल्ली के मैच में अगर टी ट्वेंटी मैच खेलते हैं तो यहाँ ड्यू का फैक्टर नहीं है। मीन्स कि बैट्समैन को बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा, बॉलर को थोड़ा बहुत कम फ़ायदा करेगा। दिल्ली के पिच पे पहले स्टार्टिंग में क्या था कि शाम का अगर बॉलिंग होता था तो स्टार्टिंग का बॉलर को फ़ायदा करता था, बाद में ड्यू फैक्टर आ जाता था। लेकिन इधर देखा जाए दिल्ली के पिच पे सिर्फ बैट्समैन को इस मुकाबला में जो प्री क्वार्टर फाइनल मैच होगा जिसमें सिर्फ बैट्समैन को फ़ायदा करेगा, बॉलर को बहुत कम फ़ायदा करेगा। और जितना भी देखा जाता है टी ट्वेंटी में बाद में बैटिंग करने वाले के जीतने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है, एटी टू नाइन्टी परसेंट बाद में बैटिंग जो करता है उसको जीतने के चांसेस ज़्यादा है। इसलिए जब भी टॉस जीतेगा तो वो पहले बैटिंग करना चाहेगा। लेकिन ये दोनों जो टीम है केरला और हिमाचल प्रदेश का, देखिएगा तो जस्ट अपोजिट है। केरला के बारे में बात कर लेते हैं, जो पाँच मैच में तीन जीता है दो हारा है। मीन्स कि केरला में बहुत नामी गिरामी प्लेयर है, उसके बावजूद भी वो तीन ही जीता है। आपको संजू सैमसन है, सचिन बेबी है, आपको बहुत सारे प्लेयर हैं जो आपको बहुत अच्छे बैटिंग करते हैं, लेकिन अभी तक तीन जीत के प्री क्वार्टर फाइनल चल रहा है। और देखा जाएगा तो हिमाचल जो है पाँच में से तीन जीत के दो हारे हैं। मीन्स कि दोनों का करीब करीब टीम कॉम्बिनेशन देखा जाए तो करीब करीब बराबर है। लेकिन स्कोर के मामले में देखा जाएगा तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं केरला का। केरला का देखिएगा गुजरात एक सौ तेईस पे पाँच और एक ही विकेट पे केरला ने जीत लिया, पहला मैच जीत लिया एक ही विकेट पे। मीन्स कि इसके ओपनिंग बल्लेबाज मतलब तीन नंबर तक बल्लेबाज इनका बहुत अच्छा बैटिंग करते हैं। फिर उसके बाद बिहार के साथ हुआ, उसमें देखा जाएगा तो बहुत कम स्कोर बिहार ने बनाया और इन लोग ने तीन विकेट पे ही बनाकर जीत लिया। मीन्स कि केरला अभी देखा जाएगा तो हमेशा जो है चेस कर रहा है। आप जब भी देखिएगा केरला हमेशा चेस कर रहा है। तीसरा मैच जो चेस करते हुए रेलवेज के साथ हार गया। मीन्स कि एक सौ चवालीस रन कोई खास नहीं था, लेकिन केरला इसको भी नहीं बना पाया अच्छे अच्छे बैट्समैन को लेके। फिर थोड़ा सा इसका देखा जाएगा तो यही होता है इनके साथ, केरला के साथ, कि बहुत अच्छा बैटिंग करेंगे फिर बीच में गड़बड़ा जाता है। फिर असम और केरला के साथ हुआ तो देखा जाएगा तो दो विकेट पे ही मीन्स की बना लिया। मीन्स की ऊपरी क्रम के एक दो तीन चार, अगर ये दो आउट होते हैं तो ये दोनों मिलकर मान मीन्स कि आपके ऊपरी क्रम के चार बल्लेबाज केरला की तरफ से बहुत ही शानदार बैटिंग करते हैं। एमपी और केरला के बीच में हुआ तो एक सौ इकहत्तर पाँच विकेट बनाया एमपी ने। केरला को ये मैच जीतना बहुत ज़रूरी था, इनके सारे प्लेयर ने बहुत अच्छा किया, एक सौ बहत्तर रन बना के जीत गया। मीन्स कि केरला हमेशा आप देखिएगा तो आपको चेस करता हुआ इधर नजर आया है। इसके विपरीत हिमाचल प्रदेश का देखा जाए तो हिमाचल प्रदेश पहले हमेशा बैटिंग कर रहा है, एक सौ पैंतालीस रन बनाया नौ विकेट पे, हरियाणा जीत गया। मीन्स कि पहला ही मैच हिमाचल प्रदेश हार गया। फिर उसके बाद फिर हिमाचल प्रदेश ने एक सौ पैंतालीस चवालीस बनाया आठ विकेट। मीन्स कि हिमाचल प्रदेश का विकेट देखिएगा तो बहुत ज़्यादा गिरता है। मीन्स कि इसका देखा जाएगा तो आपको ऑलराउंड परफॉर्मेंस रहता है। मीन्स सारे बल्लेबाज मिलकर रन मारते हैं। मीन्स कि कोई ऐसा नहीं है कि एक ज़्यादा मारेगा एक कम मारेगा, मीन्स कि मिलजुल कर मारते हैं। इधर से देखा जाएगा तो ऊपरी क्रम के बल्लेबाज मारते हैं। तो हम लोग को टी ट्वेंटी में जो चूज करना होगा उसमें बहुत ईजी होगा। और हिमा-, हिमाचल प्रदेश का देखा जाएगा विकेट बहुत कम गिराते हैं। जम्मू कश्मीर के विरुद्ध ऑल आउट कर दिए, राजस्थान के विरुद्ध तीन, झारखंड के विरुद्ध नौ, आंध्र प्रदेश के विरुद्ध ऑल आउट। मीन्स कि इनका बॉलिंग लाइनअप थोड़ा अच्छा है, ऐसा ऐसा नहीं केरला के भी बॉलिंग लाइनअप अच्छा है, लेकिन आपका हिमाचल का उससे थोड़ा सा बेटर है। अब हम लोग बात करेंगे दोनों का प्लेइंग इलेवन का, उसके बाद फिर हम लोग ड्रीम इलेवन का। अब हम लोग दोनों का प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करते हैं। तो प्लेइंग इलेवन में देखा जाएगा तो केरला का कुन्नुमल और अजरुद्दीन। अजरुद्दीन जो विकेट कीपर के रूप में है, एक आध मैच में बहुत ही अच्छा स्कोर किया था, बहुत ही तेज़ी से रन मारते हैं। ये दोनों ओपनिंग करने के लिए आते हैं। फिर सचिन बेबी और सैमसन। इस टीम का समझिए तो करीब करीब यही बैटिंग लाइनअप है, इतना ही इनका स्कोर करता है। इसके बाद इनको बॉलिंग बहुत कम आता है, जिसमें बैटिंग सरफुद्दीन और जलज सक्सेना। जलज सक्सेना को अगर मौका मिलता है तो बहुत अच्छा करते हैं और एक आध विकेट लेने का चांसेस है, लेकिन इनको थोड़ा सा हम लोग डाउटफुल बनाए रखते हैं। फिर B Vinod bowling, S Akhil, S Mithun, U Mokrishna और Basil Thampi. Basil Thampi already international खेल खेले हुए हैं, लेकिन इनको विकेट नहीं मिलता है। तो इस तरह से देखा जाएगा तो ऊपरी क्रम के चारों बल्लेबाज जो है आपको रखना पड़ेगा, जिसमें से देखिएगा दो विकेट कीपर है। उसके बाद आप लोग हिमाचल प्रदेश के देखते हैं तो पी चोपड़ा, प्रशांत चोपड़ा और ए बेंस, ये भी विकेट कीपर ओपनिंग करने के लिए आते हैं, ये भी अच्छा बैटिंग करते हैं। तो मीन्स कि अगर हम लोग रखेंगे तो तीन विकेट कीपर हो जाएगा, तो फिर हम लोग को बल्लेबाज तीन रखना पड़ेगा, ऑलराउंडर और बॉलर थोड़ा कम रखना पड़ेगा। फिर ए वशिष्ठ, फिर राघव धवन, देखिएगा दो है आर धवन, एक ऋषि धवन है और एक राघव धवन। ऋषि धवन को जरूर रखिएगा। ऋषि धवन जो है कैप्टन भी इस टीम के और विकेट भी लेते हैं। प्लस नेक्स्ट मैंने पहले ही बोला था हिमाचल प्रदेश के आठ नौ विकेट गिरते हैं, मीन्स कि निचले क्रम के और ऊपरी क्रम के मिलके मिलजुल कर रन बनाते हैं, तो आपके ऋषि धवन होंगे ही होंगे। फिर एन शर्मा, फिर पी जायसवाल। पी जायसवाल को बहुत कम लोग रख रहे हैं, लेकिन पी जायसवाल का बॉलिंग बहुत अच्छा आता है, बैटिंग कभी कभी मौका मिलता है तो आप पी जायसवाल को किसी किसी मैच में रख सकते हैं या किसी किसी मैच में ड्रॉप करके कोई बॉलर को रख सकते हैं। फिर ए जमादार, एम डागर और बी अरोड़ा। मीन्स कि देखा जाएगा तो आपका सबसे ज़्यादा नाम केरला की तरफ से है, तो हम लोग का डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में चले आते हैं, ड्रीम इलेवन जो बनता है। तो हमको कुन्नुमल को, क्योंकि ये जो मैच है आपका दिल्ली के ग्राउंड पे है, ऊपर से दोपहर का मैच है, तो यानी कि ऊपरी क्रम के बल्लेबाज चलेंगे ही चलेंगे। तो पहला वो हो गया, फिर अजहरुद्दीन, तीसरा में सचिन बेबी, चौथा में संजू सैमसन, पांचवा में पी चोपड़ा या एबेंस। एबेंस को ही रख लीजिएगा। पी चोपड़ा को हम लोग डाउटफुल में रखते हैं, पी चोपड़ा को डाउटफुल में हम लोग रख लेते हैं। फिर छठा, मैंने पहले बोला था आर धवन जो ऑलराउंडर है, आर धवन को रखिएगा, ऋषि धवन नॉट राघव धवन। सतमा, मैं बोला था बॉलिंग में बेजल थम्पी को नहीं रखना, एस मिथुन या एस अखिल या वी विनोद, ये तीन में से आपका जो है एक या दो विकेट गिरेगा, क्योंकि केरला की तरफ से देखा गया बॉलिंग करते हैं तो विकेट बहुत कम गिरता है, तो देखा जाएगा तो आपको बी विनोद, बी विनोद को ही रख लीजिएगा।
आठवां पी जायसवाल ऑलराउंडर या ऑब्लिक ए जैमवाल। नौवा एम डागर। दसवां बेजल थम्पी या यू मन कृष्णा स्टार्टिंग में विकेट लेने के लिए आएंगे तो यू मन्नू कृष्णा को रख सकते हैं। ये आपके दस प्लेयर हो गए। ग्यारहवां प्लेयर आप प्रशांत चोपड़ा को भी रख सकते हैं या ए वशिष्ठ को भी रख सकते हैं। इधर का बल्लेबाज रखने का रीज़न क्या है, मैं पहले बोला था कि इधर के चार बल्लेबाज ही चलते हैं, तो इस चार के अलावा आप कोई भी नहीं रख सकते, ना सरफुद्दीन को रख सकते हैं, जलज सकते हैं, वी विनोद को रख सकते हैं। इधर का बॉलिंग जो है विकेट कम लेता है। इधर का देखा जाएगा तो ऑलराउंडर पी जायसवाल और ऋषि धवन, ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण प्लेयर है। उसके बाद आप बैटिंग और बॉलिंग मिला के आप लोग रख सकते हैं, तो ग्यारह प्लेयर हो जाएगा। इसमें captain vice captain Rishi Dhawan एक से दो मैच में जरूर कैप्टन बनाइएगा। पी जायसवाल एक से दो कैप्टन में। संजू सैमसन को बहुत लोग कैप्टन बनाएंगे, लेकिन इनको कैप्टन थोड़ा कम बनाइएगा क्योंकि ऊपरी क्रम के जो है अजहरुद्दीन, सचिन बेबी, कुनुमल, ये तीन हो गए। ए बेंस चार। इतने संजू सैमसन को भी किसी किसी मैच में आप कैप्टन बनाइएगा, मैं नहीं बोल रहा कि संजू सैमसन कैप्टन नहीं बनाइएगा, किसी किसी मैच में कैप्टन बनाइएगा, प्रत्येक मैच में कैप्टन बनाने की जरूरत नहीं है। जैसे सबसे ज़्यादा अजहरुद्दीन को दो तीन मैच में बनाइएगा, क्योंकि कल के मैच में अजहरुद्दीन अपना अच्छा खासा स्कोर करेंगे, क्योंकि इनको टीम को जो है क्वार्टर फाइनल में पहुंचना है, प्री क्वार्टर फाइनल मैच है, तो अजहरुद्दीन बहुत ही अच्छा बल्लेबाजी करते हैं और कम बॉल में रन मारते हैं। लेकिन थोड़ा सा इनको बचना है क्योंकि हिमाचल प्रदेश का बॉलिंग बहुत अच्छा है, लाजवाब है, प्रत्येक बॉलर अच्छा अच्छा बॉलिंग करते हैं, जिसमें कि सबका आपको ऋषि धवन, ऋषि धवन को मैंने सबसे पहले कैप्टन बनाने के लिए बोला था, क्योंकि ऋषि धवन दो से तीन विकेट लेते हैं, मिडिल ओवर में बैटिंग बहुत अच्छा करते हैं, बहुत तेज़ी से रन मारते हैं, इसलिए टीम के कैप्टन भी हैं, इसलिए मैंने ऋषि धवन को कैप्टन बनाने के लिए बहुत ज़्यादा। और ये भी देखिएगा कि हंड्रेड पॉइंट्स के अंदर में टीम तैयार किया गया है और grand league plus small league, इसी टीम से आप दोनों जीत सकते हैं। आप।